दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का पहला मुकाबला बारिश के कारण रद्द हो जाने के बाद अब दूसरा मुकाबला बस कुछ ही देर में शुरू होने वाला है, जिसके लिए कप्तान सूर्यकुमार यादव ने भारतीय टीम की खतरनाक मजबूत Playing 11 का ऐलान कर दिया है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कप्तान सूर्यकुमार ने भारतीय टीम की Playing 11 में ऐसे ऐसे विस्फोटक खिलाड़ियों को Playing 11 में मौका दिया है जो साउथ अफ्रीका की टीम को अकेले के दम पर हराने का हौसला रखते हैं। जी हां दोस्तों, सूर्यकुमार साउथ अफ्रीका के खिलाफ अब बचे हुए दो टी ट्वेंटी मुकाबले में लगातार जीत किसी भी कीमत पर हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि सूर्यकुमार जानते हैं कि अगर हम दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में जीत नहीं दर्ज कर पाए तो हमें सीरीज जीतने में बहुत ही ज्यादा मुश्किलों का सामना करने पड़ेगा। इसलिए सूर्यकुमार ने भारतीय टीम की Playing 11 में सिर्फ और सिर्फ विस्फोटक बल्लेबाज और घातक गेंदबाजी करने वाले खिलाड़ियों को ही Playing 11 में मौका दिया है। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में कप्तान सूर्यकुमार यादव ने किन 11 भूखे शेरों को Playing 11 में शामिल किया है, साउथ अफ्रीका के खिलाफ क्या रहने वाली है भारतीय टीम की खतरनाक और मजबूत Playing 11, जिसे देखकर साउथ अफ्रीका के कप्तान ने एडन मार्करम सहित पूरी टीम के होश उड़ गए हैं। साथ में दोस्तों, आपको यह भी बताएंगे कि इस मुकाबले को लाइव आप कहां देख पाएंगे, इसलिए आप सभी हमारी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, क्योंकि दोस्तों यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होने वाली है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, मोहम्मद सिराज और जसप्रीत बुमराह में कौन सबसे बेस्ट गेंदबाज है? अपनी कीमती राय हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारी भारतीय टीम टी ट्वेंटी फॉर्मेट में आईसीसी रैंकिंग में इस समय नंबर वन पर है और साउथ अफ्रीका की टीम भी नंबर दो पर है, इसलिए इन दोनों ही टीमों के बीच यह मुकाबला बहुत ही रोमांचक और कांटेदार होने वाला है। पहला मुकाबला बारिश के कारण रद्द हो गया, लेकिन इस सीरीज को और भी ज्यादा रोमांचक बना गया। यह दोनों ही टीमें दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले को जीतने के लिए अपनी पूरी ताकत झोंक देंगे। दोस्तों, भारत और साउथ अफ्रीका के बीच तीन टी ट्वेंटी मैचों की सीरीज का दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला आज शाम साढ़े आठ बजे से खेला जाएगा। इस मुकाबले का लाइव प्रसारण स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क और डीडी स्पोर्ट पर किया जाएगा, जबकि online streaming Disney plus Hotstar पर की जाएगी। तो चलिए दोस्तों, अब आपको बताते हैं कि कप्तान सूर्य कुमार यादव ने अफ्रीका के खिलाफ होने वाले दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में किन किन धाकड़ युवा बल्लेबाजों के साथ मैदान पर उतरेंगे। क्या रहने वाली है साउथ अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में भारतीय टीम की ब्लॉकबस्टर Playing 11, जो साउथ अफ्रीका की टीम को कुचलकर दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में शानदार जीत दर्ज करेगी। दोस्तों, तेज गेंदबाजी के लिए किसे Playing 11 में मौका दिया गया है, विकेटकीपर के तौर पर कौन शामिल है, ओपनिंग कौन करेगा, सारी जानकारी आपको विस्तार से बताते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम भारतीय टीम की ओपनिंग जोड़ी की बात करें तो हम सभी को ओपनिंग जोड़ी में एक बड़ा बदलाव देखने को मिलेगा। जी हां दोस्तों, कप्तान सूर्यकुमार यादव ने अफ्रीका के खिलाफ दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में ओपनिंग के लिए यशस्वी जायसवाल के साथ शुभमन गिल को मौका दे दिया है। जी हां दोस्तों, आपने सही सुना, ऋतुराज गायकवाड़ Playing 11 में शामिल नहीं किए गए हैं। यशस्वी जायसवाल और शुभमन गिल ही भारतीय टीम की तरफ से पारी की शुरुआत करते हुए नजर आएंगे। हालांकि दोस्तों, ऋतुराज गायकवाड़ ने ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ सीरीज में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन किया था, लेकिन जैसा कि आप सभी जानते हैं कि शुभमन गिल भारतीय टीम के लिए तीनों फॉर्मेट में नियमित ओपनर बल्लेबाज है, इसलिए ऋतुराज को मौका नहीं दिया गया है। जबकि दोस्तों, नंबर तीन पर कप्तान सूर्यकुमार यादव ने ईशान किशन को Playing 11 में शामिल कर लिया है। दोस्तों, जैसा कि पिछली सीरीज में आप सभी ने देखा कि नंबर तीन पर बल्लेबाजी करते हुए ईशान किशन ने काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस करके दिखाया और इसी को मद्देनजर रखते हुए कप्तान सूर्या ने अब अफ्रीका के खिलाफ भी नंबर तीन पर ईशान किशन से ही बल्लेबाजी करवाने वाले हैं। जबकि दोस्तों, नंबर चार पर स्वयं कप्तान सूर्यकुमार बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में उतरेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सूर्या इस समय आईसीसी रैंकिंग में सबसे टॉप पर है, उनके आसपास भी कोई नहीं भटक रहा है और सूर्या की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी का नजारा तो आप कैसे भूल पाएंगे। जबकि दोस्तों, कप्तान सूर्यकुमार यादव ने नंबर पांच पर भारतीय टीम के सबसे विस्फोटक बल्लेबाज rinkusingh को Playing 11 में शामिल किया है। जबकि दोस्तों, छठे नंबर पर संजू सैमसन बल्लेबाजी करने के लिए मैदान में उतरेंगे, तो वहीं पर दोस्तों सातवें नंबर पर ऑलराउंडर के तौर पर ravindrajadeja Playing 11 का हिस्सा है, जबकि उनके साथ स्पिन गेंदबाजी की जिम्मेदारी संभालने के लिए रवि बिश्नोई को खेलने का मौका मिला है।
भारतीय टीम में कुलदीप यादव भी शामिल है, लेकिन रवि बिश्नोई भारतीय टीम की Playing 11 के लिए सबसे बेहतर विकल्प थे, जबकि दोस्तों तेज गेंदबाजी पक्ष में अर्शदीप सिंह, दीपक चाहर और मुकेश कुमार शामिल हैं।